तो हेलो दोस्तों, अगर आपने आय जात निवास प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई किया है और आपका आपको सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है तो मैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप अपना आय जात निवास प्रमाण पत्र ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हैं। गूगल में आने के बाद आपको ई डिस्ट्रिक्ट स्पेस अपना स्टेट का नाम एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपको कुछ, जैसे कि मेरे केस में यूपी है तो उत्तर प्रदेश मैंने यहाँ पर डाल दिया है। उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे e district UP government of Uttar Pradesh का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा। यहाँ पे आने के बाद आपको इसमें सबसे पहला वाले लिंक पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आने के बाद आपको सिटीजन लॉगिन ई साथी पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे एक लॉगिन फॉर्म ओपन हो जाएगा। अगर आपने पहले से यूज़र आईडी पासवर्ड क्रिएट करके रखा है तो आप यहाँ पे यूज़र आईडी पासवर्ड कैप्चा डाल के लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपने यूज़र आईडी नहीं क्रिएट किया है तो आप न, नवीन उपयोगकर्ता पंजीकरण कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ कैसे करना है। तो यहाँ पे आने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ पे अपना लॉगिन आईडी, एक लॉगिन आईडी आपको बनाना है। तो लॉगिन आईडी यहाँ पे आप एंटर कर लीजिएगा। एंटर करने के बाद आपको उपलब्ध उपलब्धता की जांच करें पे क्लिक करिएगा। अगर वो लॉगिन आईडी अवेलेबल होगा तो वो आपको मिल जाएगा, अगर नहीं होगा तो आपको कुछ बदलाव करने के लिए बोलेगा। उसके बाद से अपना आवेदक का नाम यहाँ पे एंटर करना है। आवेदक का नाम एंटर करने के बाद जन्मतिथि एंटर करना है। जन्मतिथि कैलेंडर के माध्यम से आप अपने यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं या ये कर जन्मतिथि एंटर करने के बाद आपको लिंक सेलेक्ट करना है। लिंक सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना आवासीय पता फिल करना है। आवासीय पता फिल करने के बाद अपना एरिया पिन कोड यहाँ पे एंटर करना है। एरिया पिन कोड एंटर करने के बाद आपको अपना जो भी जिले में आप रहते हैं, जिला का अपना जिला कस्बा का नाम यहाँ पे सेलेक्ट करना है इस वाले ड्रॉप डाउन से। तो यहाँ पे अपना जो भी जिला आपका होगा वो यहाँ पे सेलेक्ट कर, कर लीजिएगा। उसके बाद से अपना एक मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करना है। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद ईमेल आईडी ऑप्शनल फील्ड है, अगर आपको ईमेल आईडी आपको एंटर करना है तो कर सकते हैं, तो उसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद से आपको सुरक्षा कोड कैप्चा, सुरक्षा कोड मतलब कैप्चा कोड को आपको यहाँ पे एंटर करना है। कैप्चा कोड एंटर करने के बाद आपको सिंपली जैसे ही आप सुरक्षित करें पे क्लिक करेंगे उसके बाद से आपको मैसेज आ जाएगा कि पंजीकरण सफलतापूर्वक हो गया है, ओटीपी आपके पंजीकृत मोबाइल नंबर पे भेज दिया गया है। ये मैसेज आने के बाद आप लॉगिन के बटन फिर से आपको दोबारा लॉगिन के पेज पे आ जाना है। लॉगिन के पेज पे आने के बाद आपको अपना यूज़र आईडी एंटर करना है। यूज़र आईडी एंटर करने के बाद आपको जो मोबाइल पे ओटीपी भेजा गया है वो ओटीपी एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको कैप्चा एंटर करना है। कैप्चा एंटर करने के बाद आपको पासवर्ड बदलने का ऑप्शन आएगा। पासवर्ड बदलने के ऑप्शन में आने के बाद आपका सबसे पहले यूज़र आईडी आ जाएगा। आने के बाद आपको अपना जो भी मोबाइल पे ओटीपी भेजा गया है वो ओटीपी आपको एंटर करना है। उसके बाद से आपको एक नया पासवर्ड बना लेना है। बनाने के बाद आप बदलाव बदलाव पासवर्ड पे क्लिक कर, चेंज पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। चेंज पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद आपका देखेंगे कि एक मैसेज आ जाएगा कि your password has been changed.
ये मैसेज आने के बाद से आपको दोबारा लॉगिन के बटन पे क्लिक करना है। लॉगिन के बटन पे क्लिक करने के बाद आपको लॉगिन फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अपना यूजर आईडी पासवर्ड एंटर करना है। यूजर आईडी पासवर्ड एंटर करने के बाद आपको कैप्चा कोड फिल करना होगा। तो चलिए यहाँ पे कैप्चा कोड फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये कैप्चा मैंने एंटर कर लिया। एंटर करने के बाद आपको लॉगिन सिंपल लॉगिन के बटन पर क्लिक करना है। जैसे लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आने के बाद आप देखेंगे कि सबसे पहला लिखा हुआ है कि सेवा शुल्क भुगतान। यहाँ पे सेवा शुल्क भुगतान अपना जो भी पेमेंट है वो आप यहाँ से पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद से आप नीचे देखेंगे कि आवेदक पत्र प्रमाण पत्र सेवा, यहाँ यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए हैं जहाँ से आप अपना जाति प्रमाण पत्र हिंदी में बना सकते हैं, जाति प्रमाण पत्र इंग्लिश में बना सकते हैं, आय प्रमाण पत्र बना सकते हैं, निवास प्रमाण पत्र बना सकते हैं, दिव्यांग प्रमाण पत्र बना सकते हैं। यहाँ पे अगर आपको अपना आय जात निवास डाउनलोड करना है तो आप तो आपको निस्तारित आवेदन पे क्लिक करना है। यहाँ पे चलिए क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद आपका कुछ क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे नीचे पूरा आपको जितने भी incomecertificate है वो सारे आ जाएंगे। यहाँ पे भी आपको सेम तरीका है डाउनलोड करने का। उसके बाद से अगर आपको डोमिसाइल डाउनलोड करना है तो डोमिसाइल पे क्लिक करना है। डोमिसाइल पे क्लिक करने के बाद आप नीचे देखेंगे कि पूरा जितने भी डोमिसाइल बना हुआ है वो सारे के सारे आ जाएंगे लिस्ट में। लिस्ट में आने के बाद से आप किसी एक पे भी क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.